Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं NALCO यानी National Aluminum company limited के लिए। लेकिन अपनी बातचीत को शुरू करें उससे पहले आपसे दो रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। पहली रिक्वेस्ट कि अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप Demat अकाउंट या Trading Account ओपन कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। दोस्तों, National Aluminum company limited की बात करें तो आज 19 जुलाई 2021 को 87.40 के ऊपर ट्रेड ओपन हुआ और अभी 88.95 के ऊपर ट्रेड हो रहा है, जो कि 0.74% की तेज़ी के साथ है। अभी 1:13 11 मिनट का स्टेटस है, आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। 91.00 का हाई बना चुका है। आप देखें तो इसका 52 वीक हाई 91 का ही है, यानी नया 52 वीक हाई बना रहा है। दोस्तों, इसका अगला जो टारगेट है डबल डिजिट का है। वैसे आपको बताना चाहूँगा अलग कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की तरफ से इस कंपनी के टारगेट जो दिया गया था 93 रुपीज़ का दिया गया था और अभी भी 91.00 का ही बना चुका है हाई, 93 अभी बनाना बाकी है। वैसे आपको बताना चाहूँगा 93 का टारगेट जैसे ही अचीव हो जाता है इसके बाद ये डबल डिजिट में मुझे लगता है कि एंट्री आपको दिखा सकता है। अभी अगर हम देखें तो एनएसई के ऊपर 65.6 मिलियन शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं, जहां 41.54% की डिलीवरी है। और बीएसई के ऊपर देखें तो 49,72,349 शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं, जहां 50.49% की डिलीवरी है। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो पहले के लेवल्स पे ऑलरेडी एग्जिट कर चुके हैं। जैसे आपने नोटिस किया होगा कि जब ये 80s में था तो 77, 76 के आसपास तक ये लोग बना डाला था। उस बीच में इसमें सस्टेन करना बड़ा मुश्किल था, लेकिन उसके बाद जैसे ही एक बार फिर से इसके अंदर बुल रन आता है, फिर इसके बाद 84, 85 के आसपास, 83, 84, 85 के आसपास ये कंसोलिडेट हुआ, कई दिन तक हुआ है। इस बीच में बहुत लोगों ने पेशेंस लूज करके माल को डिस्पोज ऑफ कर दिया। तो ऐसे लोग यहाँ पे जेलस फील कर रहे होंगे क्योंकि अभी इसके अंदर मोमेंटम बहुत तेज़ आया। और एक चीज़ और है कि जब ये 83, 84, 85 में जब कंसोलिडेट किया है कई दिन, इस बीच में लगातार फ्यूचर एंड ऑप्शन में बैन भी रहा है, ये चीज़ आपने नोटिस किया होगा। लेकिन अब धीरे धीरे इसको इसके पंख को खोल दिया गया है, यानी अब National Aluminum Company Limited को F&O ban से बाहर कर दिया गया है। आज 19 जुलाई 2021 को ये बिल्कुल उससे बाहर हो चुका है। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर एक नया ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा इस कंपनी के मार्च क्वार्टर में FIIs और FPIs की होल्डिंग बढ़ी है, कम नहीं हुई है। म्यूचुअल फंड्स ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। नंबर ऑफ FIIs और FPIs की अगर हम बात करें तो ये भी इस बार जो है बढ़े नहीं, इस बार नंबर ऑफ FIIs और FPIs में बढ़ोतरी नहीं हुई है, बल्कि थोड़ा सा कमी हुई है। 187 पहले थे, अब वो 182 हो गए हैं। ऐसी number of mutual fund schemes जो है पहले 35 से अब 33 हो गई हैं। तो ये नंबर से मतलब नहीं होता है, होल्डिंग जो है that matters. और जून क्वार्टर के डेटा का भी यहाँ अपलोड नहीं किया गया है, आगे कुछ होगा तो आपको बताऊंगा। लेकिन इतना श्योर है कि national aluminium company limited NALCO, आपको पता है इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा टर्न अराउंड पोटेंशियल है और एक कंपनी मेटल सेक्टर की दिग्गज कंपनी है। nifty metal के डायरेक्शन को ये तय करने वाली कंपनी है, राइट। तो nifty metal में जो जंप आपको देखने को मिल रही है कई दिनों से, ये कहीं ना कहीं national aluminium company limited का सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा steel authority of India limited भी है, है ना। इन सभी के अंदर है ग्रोथ, लेकिन थोड़ी सी कम है, लेकिन इसके NALCO के अंदर मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा बनता हुआ दिखाई दिया है। देखिए ये Target 93 का पहले ही मटेरियलाइज हो सकता था अगर इसको फ्यूचर एंड ऑप्शन में बैन ना किया गया होता, लेकिन कुछ अब सेबी है, सेबी अपने हिसाब से देखता है, जहाँ पे सिक्योरिटीज़ 90% से क्रॉस हो जाती हैं वहाँ चेकिंग होती है, फिर उसको बैन कर दिया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स को बैन किया गया है। अभी भी PNB भी अभी बैनड है, है ना, वोडा आइडिया को भी बैन किया गया आज। तो दोस्तों यहाँ पे National Aluminium Company Limited के अंदर अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो डेफिनेटली आप बने रह सकते हैं। Long term point of view से अगर आप इसमें इन्वेस्टेड हैं या 6 मंथ के टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो मुझे लगता है कि आपको आराम से बैठ जाना चाहिए। 100 के लेवल को तो आराम से ये टच कर सकता है आने वाले टाइम में, सेंचुरी ज़रूर मारेगा, इतना तय है। कंपनी के अंदर प्रॉफिट भी अच्छा खासा आया था, आपने देखा था मार्च क्वार्टर के नंबर्स धमाकेदार थे, मैं आपको बता देता हूँ। इसके अलावा एक चीज़ और है, डिलीवरी स्टेटस आपको ज़रूर पता होना चाहिए। लास्ट के कई ट्रेडिंग सेशंस देखिएगा, यहाँ पे 16 जुलाई के दिन जो है डिलीवरी फ्राइडे के दिन 42% की थी और आज देख सकते हैं इसके अंदर बढ़िया मोमेंटम हमें देखने को मिला, राइट। इसके अलावा आप पहले वाले दिन देखिए उससे तो 41.5% थी और उससे पहले 46.1% और उससे पहले 48.6% थी, उससे पहले सारी होल्डिंग्स कम थी। इसके अलावा आपको फाइनेंशियल्स I hope पता ही होगा, मैं आपको सिर्फ बॉटम लाइन बता देता हूँ। देखिए इस कंपनी ने मार्च क्वार्टर के अंदर 935.7 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था और टॉप लाइन 2874.5 करोड़ का जनरेट किया था। लास्ट के कुछ क्वार्टर्स में अगर आप देखें ये नंबर आपको कहीं नहीं दिखाई देंगे, सबसे ज़्यादा यही है। एक है मार्च 2019 का, जहां पे इनको 2863 करोड़ का नेट रेवेन्यू हुआ था, उससे पहले सितंबर 2018 का है। इसके बाद से अभी तक ये सबसे हाई है।
राइट। प्रॉफिट में भी आप ऐसे देख सकते हैं, इसको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसी बार हुआ है, इससे पहले किसी क्वार्टर में नहीं हुआ था प्रॉफिट सितंबर 2018 के बाद, राइट। तो दोस्तों इसकी एक अमेजिंग परफॉर्मेंस है और इसी के चलते इसमें आपको बढ़िया टर्न अराउंड पोटेंशियल भी दिखने को मिल रहा है, right. So this is all in this video. आगे कुछ अपडेट होता है इसको लेकर के आपसे बातचीत हो, बहुत सारी चीज़ें हैं अपडेट करने को लेकर के, आपसे धीरे धीरे करता रहूँगा। अपना ख्याल रखिए, take care, see you next time.